वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते आप मेंसे बहुत से लोगों को पता है कि सिख धरम में हरे एक गुरु ने अपने शिश्य की सेवा बक्ति देख कर उनसे खुश होकर उन्हें गुर्गद्दी सोंप कर सिखों का अगला गुरु बनाया पर उन सभी सिख गुरु टेंग बहादुजी एक ऐसे गुरु हुए हैं जिने गुर्गद्दी अपने पोते से प्राप्त हुई थी यानि पोते ने अपने दादा को गुर्गद्दी सोंप कर शिखों का नोमा गुरु बनाया आखित यह सब कैसे और क्यूं हुआ यह सब जानने के लिए आ नामकी जी के घर अमरिज सन में हुआ, आप जी पिता हरगोबिंद साहिब जी के सबसे छोटे पुत्र थे, आप जी के चार भाई, बाबा गुर्दिता जी, बाबा सूरचमल जी, बाबा अनी राई जी, बाबा अटल राई जी और एक बड़ी बहन वीवी वीरो जी थे, इति उन्हें ऐसा करते देख, तब संक्तों ने पूछा कि क्या कारण है कि आप जी ने बालक को देखते ही शीष जुका कर नमस्कार किया, तब गुरुहर गुबिंद साहिब जी ने बताया कि ये बालक बड़ा होकर देन दुख्यों की रक्षा करेगा और तुर्कों की जड़े हिलाएगा, बच्पन में आपका नाम आपके पिता ने त्याग मल रखा, पांच वर्ष की आयू होते ही भाई गुर्दास जी और बाबा पुड़ा जी से शास्त्र विद्या ग्रहन की, साथ ही आपने शास्त्र विद्या तथा घुर्द सवारी भी सीखी, आप जी को तलव पूर पंजाब में जंग लड़ी थी, उस समय बालक त्याग मल ने तलवार के ऐसे जोहर दिखाए कि दुश्मन उनके सामने टिक न सके, इससे प्रस्थन होकार गुरु पिता हर्गोबिन साहिब जी ने आपका नाम त्याग मल से तेक बहादुर रख दिया, शिर्गुरु जरूरतमंद रखती को पैसों की जरूरत थी, गुरु जी तब अपने घर से सामान लाकर उसे दे आए, जब आपके माता जी ने इस बात का कारण पूछा, तब आपने बड़े सहथ सभाव कह दिया, माता जी हमें ऐसे सामान का क्या करना जो हमारे लिए इतना जरूरी नही हैं, पर उस गरीब के किसी काम अवश्या सकता है, इतिहास में दर्ज हैं कि आपके बड़े भाई, गुर्दता जी के विवा के समय, बालक तेक बहादुर जी को बेश किम्ती पुशाक, सोने के कड़े और हार पहनाए गए, जब बारात चलने लगी, तो आप जी की नजर ए से अपने कपड़े और गहने दे आए, आपके पिता तब बहुत खुश हुए, इन सभी घटनाओं से ये सिध होता है, कि आप बड़े ही दयालू थे, बालक तेक बहादुर जी के दूसरे बड़े भाई, बाबा अटल राई जी थे, जो आप से केवल दो साल बड़े थे, ह आँख में चोनी खेल रहे थे, ढूडने की जिस बालक की बारी आती, तो उसे अपनी बारी देनी पड़ती थी, अंधेरा हो जाने पर खेल बंद करना पड़ा, पर ढूडने की बारी एक मोहन नामक बालक की थी, अगले दिन वही खेल शुरू किया गया, पर मोहन खेलने न आया, सभी बच्चों को लगा कि मोहन अपनी बारी से बचने के लिए खेलने नहीं आया होगा, तब बाबा, अटल राई जी और बालक तेक बहादुर जी सभी बच्चों के साथ मोहन के घर पहुंची, वहाँ जाकर उनके घर वालों को रोता देख पता चला कि मोहन की के डसने से मृत्य हो चुकी है, उस समय बाबा अटल राई जी ने से सभाव कह दिया, नहीं वे मरा नहीं है, बलकि वे मरने का नाटक कर रहा है, क्योंकि उसकी अब ढूडने की बारी है, जिससे वे बच रहा है, इतना कहकर बाबा अटल राई जी मोहन के पास गई और अप पारी तो तुझे खेलने ही होगी, अब उठकर खड़ा हो जा, कहते हैं तब एक चमतकार हुआ, बाबा जी की छड़ी लगते ही मोहन उठकर बैठ गया, तब सारे बच्चे मोहन को लेकर खेलने चली गई, पर मोहन के माबाप इस चमतकार को देखकर हैरान रह गई, क्योंक दिरे ये खबर पिता हर गोबिल साहिब जी तक पहुच गई, वे ऐसा सुनकर पिलकुल परसन्ना हुए, क्योंकि वे जानते थे कि उनके पुत्र बाबा अटल राए हर परकार की करमातों के मालिक है, और अगर सभी लोगों को उनकी ये खबर पता चल गई, तो सब अपने घर वालों का मृत शीर उठाकर बाबा अटल राए जी के पास जिंदा करवाने के लिए भविश्य में ले आया करेंगी, तब पिता ने अपने पुत्र बाबा अटल राए को अपनी पास बुलवा कर कहा, बेटा तुने आज प्रबु की रजा के विरुध काम किया है, ये क इशा, सत्गुरों ने संगतों को यही उपदेश दिया है कि इश्वर की रजा में रहकर हर कारे करना चाहिए, पर तुमने उस प्रबु की मर्ज के खिलाफ ही काम कर दिया, इतने बचन सुनकर बाबा अटल राए जी शरम सार होकर वहां से चले गए, उन्होंने कोल सर के पास समाधी लगा कर अपने प्रान त्याग दिये, गुरुपिता और गुबिन साहिब जी ने अपने हाथों बाबा अटल राए जी का संसकार किया, सारे संगतों को धीरच दे कर कहने लगे मनुष्य की जिंद्गी और मोत प्रबु के हातों में है, उसकी रजा में ही सब कुछ होता है, इसलिए हमें किसी के जनम के समय ना खुश होना चाहिए और ना ही मोत के समय दुखी होना चाहिए, बालक तेग बहादुर जी उस समय वही मुझूद थे, बच्पन में इस घटना का उनके कोमल मन पर इतना गहरा परभाब पड़ा कि उन्होंने दृड संकल् कि मनुष्यों को दुखों वर सुखों से ऊपर उठना चाहिए, यही कारण था कि गुरु तेग बहादुर जी सारी जिन्दगी अडोल रहे और कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, गुरु तेग बहादुर जी के जीवन में एक और अनोखी घटना घटी, बाबा गुर्द करने गए, तब उनके साथी द्वारा एक गाय का गलती से शिकार हो गया, जिससे गाय की मोत हो गई, गाउवली इकठे हो गई, गाय का मालिक भी वहाँ आ पहुंचा, अपनी मरी हुई गाय को देखकर वे तडब उठा, वे बहुत गरीब था और जोर जोर से रोने लगा, इस तरह सभी लोग बाबा गुर्दिता जी के पास गाय को जिवित करने की बहुत द्विंति करने लगे, उनकी बात मानकर उन्होंने गाय को जिवित कर दिया, उनके पिता हर गोबिन साइब जी को जब पता चला तो उन्होंने इस बात की घोर निंदा की, तब बाबा गु जो एक गुरू बनने के लिए जरूरी थे पर उनकी अकाल-मृत्ती होने के कारवड़ के एक पुत्र हर रायजी यानि गुरू हरुभ्योवन साहिप जी के प네 ४ोतdy हर राइजी को 19 मार्च सन 1644 सिस्री को सिखों का साथमा गुरू परा दिया गया गुरू तेक बहादुर जी इतने शांच सभभाव के थे कि उन्होंने गुर्गदी पर अपना दावा ना किया और अपने पिता को इस बात के लिए कुछ ना कहा उस समय माता नानकी जी ने अप अपने पोते को क्यों दी तब गुरू जी ने उन्हें समझाते हुए कहा कि अब मेरा श्रीर त्यागने का समय आप पहुचा है और तुम इसके बाद परिवार समेत बाबा बकाले अपने माई के जाकर पस जाना सही समय आने पर हमारे पुत्र तेक बहादुर को गुर्गद आकर रहने लगा उस समय गुरु तेक बहादुर जी का विवा माता गुजरी जी के साथ हो चुका था गाउं बकाला में रहते हुए गुरु तेक बहादुर जी ने 26 साल से भी अधिक समय तक एक छोटे से कमरे में एक कांथ स्थान पर बैठकर कठिन तपस्या की उसी समय के दोराण कीरतपुर में गुरु हर रही जी जोती जोत समाने से ठीक पहले अपने पाँच वर्षी पूतर हर कृशन जी को सिख्ओं का आठवन गुरु घोशित कर दिया पर गुरु हर कृशन जी का जीवनकाल बहुत कम समय का था इतिहास में दर्ज है गुरु हर क्रिशन साहिब जी दिल्ली में फैली चेचक की बिमारी से गरस्त रोगियों का इलाज करते करते एक दिन खुद भी इस बिमारी से गरस्त हो गए जब उनकी उम्र मात्र आठ वर्ष थी तब उन्होंने अपना आखरे समय आता देख संगतों से बचन किया कि बाबा बसे जे ग्राम बकाले बनगुर संगत सगल समाले जिसे सुनते ही संगत समझ गई कि गुरु नानक तेजी की गद्धी के अगले वारिस यानि अगले गुरु गाउं बकाला में रहते हैं जो सिखों के नोवे गुरु बनकर सारी संगत किया करेंगे कहते हैं तब ये खबर आग की तरह फैल गई इस मोके का फाइदा उठाते हुए कुछ ढोंगी बाबे 22 गदियां लगा कर खुद गुरु बनकर बाबा बकाला में बैठ गई ये नजारा देखकर सिख संगते दुविधा में पड़ गई कि असली गुरु आखिर कौन हैं कहते हैं तब एक मक्षनशा लुभाना नाम का व्यापारी था जो अक्सर व्यापार के सिलसिले में विदेश चाया करता था एक पर वे जहाज से पानी के रास्ते माल लाद कर आ रहा था तब समुदर में भ्यंकर दुफान आने लगा जिससे जहाज डूबने लगा वे इतना घबरा गया कि उसने गुरु जी को याद किया और विंती की ही गुरु देव मैं गुरु घर का सेवक हूँ यह जहाज किसी तरह भी किनारे पर पार लगा दे मेरी इच्छा पूरी होने पर मैं आपको पांसो सोने की मोहरें भेट करूँगा मखनशा की अरदास जब अंतरयामी गुरु तेग बहादुर जी ने सुनी तो उसका डूपता जहाज पार लगा कर उसकी रक्षा की मखनशा तब गुरु जी को अपनी मनोत की पांसो मोहरें भेट करने के लिए पंजाब पहुँचा जहां उसे पता चला कि सिखों के होने वाले नोवे गुरु गौम बकाला में रहते हैं मखनशा गुरुची को ढूणने बकाला गौम में पहुँच किया पर वहां का नजारा देखकर दुविधा में पढ़ गया क्योंकि वहां धेरो जूटे लोग गुरु का चोला पहन कर अपने को बकाला वाला गुरु कहलवा रही थी तब मखनशा ने सोच समझ कर विचार किया कि असली गुरु ही जानता है कि मैंने पांसो सोने की मोहरे उन्हें भेंट कर दी हैं इसलिए मखनशा ने सभी गुरुओं के आगे दो-दो मोहरे रखकर माथा ठीका परंको किसी ने भी उससे अपनी बाकी मोहरे ना मागी वे जल तेक बहादुर जी के पास पहुँच गिया गुरु जी के आगे दो मोहरे रखकर उसने माथा ठीका तब गुरु चीने मोहरे देखकर हसते हुए कहा मखनशा तू 500 सोने की मोहरे गुरु घर की मन्नत मांगकर अब सिरफ दो ही मोहरे दे रहा है तुम्हें गुरु घर की गुरु नानक देव जी की नोमी जोत है, वे खुशी से बाग बाग हो उठा, एक भी पल गवाए बिना उसने गुरु जी के आगे पांसो मोहरे रखकर माथा ठिका, तब उसने अपनी इस खुशी को सारे जहान को बताने के लिए छट पर चड़ गिया, अपने हाथों में कप सच्चे गुरु को प्रगट कर दिया, गुरु तेक महादुर जी को सिक्खों का नोमा गुरु बना दिया गया, गुरु जी के जीवन से संबन्दित सारी घटनाओं को सुनकर ये पता चलता है कि हर चीज सही समय पर प्राप्थ होती है, जब सच्चा गुरु प्रगट हुआ, तब सभी चूठे और पाखंडियों का पल भर में सफाया हो गया, और इस प्रकार सत्ते की जीत हुई, गुरु तेग बहादुर जी की भक्ती गाउं बकाला में पूरी हुई थी, तबी से ये स्थान बाबा बकाला के नाम से जाना जाने लगा, बाबा बकाले की उसी स्थान पर आजकल बाबा बकाला नामक बहुत सुन्दर गुरु द्वारा स्थापित है, वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी के फतेर